बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं Amna और आप देख रहे हैं Dhamaka recipe Amna YouTube channel. आज मैं आपके लिए बहुत अच्छे रेस्टोरेंट में बनने वाली रेसिपी लेकर आई हूं, जो कि अक्सर शादियों में भी बनती है। बहुत आसानी से बनने वाली डिश है chicken malai boti. बहुत स्पेशल रेसिपी है, वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक किलो चिकन लिया है, चेस्ट पीस लिया है। इसमें चेस्ट में जो पतली सी हड्डी होती है बस वही, और बाकी हड्डी नहीं है इसमें। एक प्याली दही लिया है और आधी प्याली क्रीम ली है। एक टीस्पून काली मिर्च का पाउडर है। एक टेबल स्पून ज़ीरा मैंने तवे पे भून लिया था, उसको कूट लिया है इमाम दस्ते में। एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर लिया है और एक टीस्पून नमक लिया है मैंने। आप अपने टेस्ट के मुताबिक ले सकते हैं। एक बड़े अदद की प्याज काट ली है, पाँच से छः हरी मिर्च ली हैं, बारह से पंद्रह अदद लहसुन के जवे हैं, एक इंच का टुकड़ा अदरक का लिया है। इन सब का मैं पेस्ट बना लूँगी। प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च का पेस्ट बना लिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक पैन लिया है और इसमें मैं ऑयल डाल दूँगी। एक कप ऑयल डाला है। ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा तो इसमें मैं चिकन शामिल कर दूँगी। चिकन को ऑयल में अच्छी तरह से भूनना है। इतना भूनना है कि इसका कलर बिल्कुल चेंज हो जाए। पाँच से सात मिनट हो चुके हैं इसको भूनते हुए, इसका कलर चेंज हो गया है। अब इसमें मैं जो मैंने प्याज, हरी मिर्च, लहसुन, अदरक पीस के रखा था वो डाल शामिल कर दिया है। इसको भी चार से पाँच मिनट के लिए भूनना है। पाँच मिनट हो गए इसको भूनते हुए, ये बहुत अच्छा सा भुन गया है। ये डिफरेंट तरीके से बनने वाली डिश है। आप इसको एक बार बनाएंगे तो बार बार बनाएंगे, ये इतनी मज़ेदार बनेगी। ये कम मसालों से बहुत ज़बरदस्त बनने वाली डिश है। आप अपने मेहमानों को बना के खिलाएं, वो ज़रूर आपसे रेसिपी पूछेंगे। इसमें मैंने अब दही शामिल कर दिया है और साथ ही इसमें मैं क्रीम भी शामिल कर दूँगी। दही और क्रीम को अच्छी तरह से फेंट के डालना है। एक दो मिनट इसको भूनने के बाद जो मैं हमने ज़ीरा भून के पीस के रखा था वो शामिल कर दिया है। साथ ही हमने काली मिर्च का पाउडर शामिल कर दिया है, नमक शामिल कर दिया है। अब इसको हम अच्छे से भून लेंगे और इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि दही भी अपना पानी छोड़ेगा, तो इसी में ये चिकन हमारा गल जाएगा।
इसको 10 से 15 मिनट तक पकाना है। 10 मिनट हो चुके हैं, ये अच्छा सा हो पक गया है, तैयार हो चुका है बिल्कुल। अगर आप ग्रेवी और रखना चाहें तो आधा गिलास पानी शामिल कर दें। यहाँ आप काट के हरी मिर्च भी शामिल कर सकते हैं। ये तैयार हो चुका है, चूल्हा अब मैं बंद कर दूँगी। हरा धनिया शामिल कर दिया है मैंने इसमें अब, और अदरक लंबाई में काट के वो शामिल कर दी है। इसको मैं अब डिश आउट कर लूँगी। माशाल्लाह माशाल्लाह से malai boti बहुत अच्छी बनी है, बहुत प्यारी खुशबू आ रही है इसमें से। जो हमने ज़ीरा भून के डाला था उसकी खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें लोगों के साथ, फैमिली के साथ, और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। इससे मेरी हर नई आने वाली रेसिपी सबसे पहले आपको देखने के लिए मिलेगी। और इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत शानदार, बहुत मज़े की बनी है ये। ज़िंदगी रही तो इंशाअल्लाह एक और रेसिपी लेके हाज़िर होंगी। दुआओं में आप मुझे याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।